नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि आपको मालूम है कि हमने ज्योतिष ज्ञान के नाम से सीरीज चलाई है, जिसमें फ्रॉम वेरी बेसिक से लेके और एडवांस astrology तक पढ़ाया जाएगा। तो जो लोग ये क्लास अटेंड करेंगे या जो लोग ये सारी वीडियोस देख लेंगे, आशा है कि वो एक अच्छे ज्योतिष बन सकेंगे। तो मैं गोचर के ऊपर जिस जिक्र कर रहा था कि गोचर के ऊपर बात चल रही थी कि गोचर के जो नियम हैं और वो अद्भुत सूत्र जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, जो प्रेडिक्शन में आपके काफी काम आते हैं, उनके बारे में मैं आपको बता रहा था। पीछे भी मैंने आपको गोचर में क्या-क्या सूत्र देखने चाहिए या गोचर में क्या-क्या देखना चाहिए उसके बारे में बताया। आज मैं आपको और सूत्र बताऊंगा कि जो गोचर में आपको देखना चाहिए, गोचर में देखने से वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है अगर आप गोचर में उस चीज को देखते हैं। देखिए, पहली चीज, महादशा स्वामी यदि जन्म कुंडली में भी बलवान हो तो उसकी दशा के समय गोचरवश अपनी उच्च राशि, स्व राशि या मित्र राशि में रहता हुआ लगन से जिस भाव में भ्रमण करता है उस भाव का पुष्टि कारक होता है। अब ये क्या मतलब है? इसका मतलब बहुत सिंपल है। जैसे किसी ग्रह की अंतर्दशा चल रही है, महादशा स्वामी लिखा है तो आप अंतर्दशा भी लीजिए, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि फल देने वाली तो अंतर्दशा होती है। तो किसी ग्रह की यदि अंतर्दशा चल रही है और वो जन्म कुंडली में बलवान है, शुभ ग्रहों से ग्रस्त है, केंद्र त्रिकोण लाभ भाव में बैठा हुआ है, तो अगर गोचर में वो अपनी स्व राशि, उच्च राशि या मित्र राशि में है गोचर में, तो लगन से जिस भाव में वो भ्रमण कर रहा है उस भाव का पुष्टि कारक होता है। ये गोचर लगन से देखने का है। पहले हमने चंद्र लगन से गोचर देखने के बारे में बात की थी कि जन्मकालीन चंद्रमा से गोचर कहाँ कहाँ है। ये गोचर आपके लगन से है कि लगन से गोचर कहाँ कहाँ है, यानी गोचर कुंडली भी आप अपने लगन से ही बना लीजिए। जो कुंडली है आपकी, मान लिया कर्क लगन की कुंडली आपकी है और आपने आज की कुंडली खोली, गोचर कुंडली आज के समय की, वो मान लिया वृश्चिक लगन की आ रही है, तो आप उसको भी कर्क लगन में चेंज कर लीजिए और ग्रह वैसे ही बैठाइए जैसे बैठे हैं। तो होगा क्या कि फिर आप देखिए कि अगर अंतर्दशानाथ डी वन चार्ट में अच्छा है, वेल प्लेस्ड है, वेल एस्पेक्टेड है, तब उसकी दशा के समय और उसकी अंतर्दशा आ गई। अगर गोचर में भी वो अपनी उच्च राशि में, स्व राशि में या मित्र राशि में है, तो लगन से जिस भाव में भ्रमण करता है उस भाव की वृद्धि होगी। गोचर में लगन से जिस भाव में है उस भाव के रिजल्ट्स बढ़ जाएंगे, अच्छे पॉजिटिव रिजल्ट्स मिलेंगे आपको। लाभ भाव में है तो लाभ मिलेगा, कर्म भाव में है तो आपको नौकरी मिलेगी, नवे भाव में है तो भाग्य वृद्धि होगी, धार्मिक रूप से वृद्धि होगी आपकी, पिता से सम्मान मिलेगा, दूसरा पॉइंट इसका जस्ट अपोजिट है। वो कहते हैं कि जिस ग्रह की अंतर्दशा जा रही है, मान लो किसी ग्रह की अंतर्दशा है, मंगल की है या बुध की है या बृहस्पति की है, और जन्म कुंडली में बलहीन है। बलहीन कैसे होगा कि वो छह आठ बारह भाव का स्वामी है या अच्छे भावों का स्वामी नहीं है और केंद्र त्रिकोण लाभ भाव में नहीं बैठा है, छठे आठवें बारहवें भाव में बैठा है, दूसरे भाव में बैठा है, तो बलहीन हो गया, या नीच राशि में है या सूर्य से अस्त है तो वो बलहीन हो गया। तो यदि कोई ग्रह जिसकी अंतर्दशा है वो बलहीन है और गोचर के समय वो अपनी नीच राशि शत्रु राशि में जा रहा है और अस्त भी है, तो वो लगन से जिस भाव में होता है उस भाव के फलों को तो बिल्कुल बंटाधार कर देता है। सिंपल सी बात। आपको सिंपल ये ध्यान रखना है कि जो अंतर्दशानाथ है आपका, अगर वो कुंडली में बलहीन है, निर्बल है, और निर्बल के जो है वो सूत्र आपको मालूम है कि निर्बल कैसे होता है, ग्रह अशुभ ग्रहों से ग्रस्त हो, सूर्य से अस्त हो, नीच राशि में हो, छठे आठवें बारहवें भाव में बैठा हो, तो जिस ग्रह की अंतर्दशा जा रही है यदि वह जन्म कुंडली में निर्बल है और गोचर के समय वो अपनी नीच राशि में या शत्रु राशि में जा रहा है या सूर्य से अस्त हो जा रहा है, तो परिणाम उल्टा मिलेगा। लगन से जिस भाव में वो भ्रमण कर रहा है गोचर कुंडली में, उस भाव को आप डी वन चार्ट में देखेंगे तो उस भाव के रिजल्ट आपको बहुत अशुभ मिलेगा। मान लीजिए जैसे यहाँ दिखाया हुआ है कि कन्या लगन की कुंडली है, ये ये कन्या लगन की कुंडली आपको दिखाई गई है, कन्या लगन की कुंडली है। इस कुंडली में देखिए शनि आठवें भाव में है, तो शनि निर्बल है, नीच राशि में है, एक नंबर राशि में है, आठवें भाव में है, तो शनि निर्बल है और इसकी अंतर्दशा आ गई। तो शनि जब गोचर में सिंह राशि में जाएगा गोचर कुंडली के अंदर, तो ये शत्रु राशि में आ गया, क्योंकि सूर्य का शत्रु है, तो लगन से बारहवें घर के फल अच्छे नहीं करेगा, हॉस्पिटल एक्सपेंडिचर बढ़ाएगा, जेल भी हो सकती है, व्यय हो सकते हैं अननेसेसरी, मन की शांति भंग हो सकती है, नींद नहीं आ सकती है, ये सारी प्रॉब्लम्स होंगी। आपको ये देखना है कि आपकी कुंडली में कौन सा ग्रह ऐसा है जो निर्बल है। आपने चेक किया कि शनि ग्रह आपकी कुंडली में निर्बल है। अब शनि ग्रह की अंतर्दशा आ गई, शनि ग्रह घूमता हुआ आपने इधर गोचर कुंडली बना ली, गोचर कुंडली में भी सेम लगन रखेंगे आप, छह नंबर लगन रखेंगे गोचर कुंडली के अंदर भी, ताकि आपको इसको रिलेट करने में आसानी हो। तो यहाँ भी छह नंबर की एक गोचर कुंडली आपने बना ली, जो आज की डेट में कुंडली बनी हुई है। तो आपने देखा कि शनि जो है वो गोचर में लगन से बारहवें भाव में गोचर कर रहा है और बारहवां भाव में सूर्य की राशि है, सिंह राशि है, यानी वो शत्रु राशि में गोचर कर रहा है। अब शत्रु राशि में गोचर कर रहा है तो ज़ाहिर है कि वो लगन से बारहवें घर में गोचर कर रहा है, लगन से, ये लगन से बारहवें घर में गोचर कर रहा है, तो इस घर का नुकसान करेगा, इस भाव के वो अशुभ फल दिखाएगा। ये बिल्कुल सिंपल सिद्धांत है और इसमें कोई लंबी चौड़ी चीज है इसके अंदर ऐसी है। तो ये नियम बहुत इंपॉर्टेंट है। इन नियमों के बारे में अगर आप ध्यान रखेंगे तो आपको जरा सी भी प्रॉब्लम नहीं होगी और आराम से आप प्रेडिक्शन कर पाएंगे। बहुत सिंपल नियम। आशा करता हूं ये नियम आपको समझ में आए होंगे। समझ में आए हों तो काइंडली शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। और इसके साथ हम astrology क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं, जो लोग ज्वाइन करना चाहते हैं वो अपना संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा। नमस्कार।